नमस्कार दोस्तो मैं डॉक्टर निखिल आज सभी का बहुत बहुत श्रागत है मेरे यूटूग चैनल पे दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जिन पैसेंटों को एलर्जी की प्रावलम है dust से allergy है, pollen से allergy है, हमीशा सर्दी जुखाम उन्हें बना रहता है छाती में बलगम उनका जमा रहता है, उन्होंने काफी medicine यूज कर चुकी है उन्हें किसी भी तरह का कोई भी relief नहीं मिल रहा है जो पैसेंट्स citrogen medicine यूज करते हैं एलोपैतिक में जब तक वहाँ citrogen medicine यूज करते हैं तो उन्हें relief रहता है जिस तरह से वहाँ citrogen medicine बंद कर देते हैं तो यहाँ problems उनकी repeat होने लगती है और तरह तरह की medicine यूज करने के बाद भी तरह तरह की test करवाने के बाद भी उन्हें relief विल्कुल भी नहीं होता है तो आज की इस वीडियो में में एक homopathic medicine की जानकारी आपको देने जा रहा हूँ जो काफी effective है एक single medicine है यदि single medicine का ही आप use करते हैं तो जो आपको dust से allergy है, pollen से allergy है आप अपना cup proper तरीका से आपका बाहर नहीं निकल पाता अब काफ को बाहर निकालना चाहते हैं respiratory attack symptom में आपका cup काफी मातरा में जमा हुआ है, जब भी आप सोते हैं तो बलगम की आवाज आती है, cup sound आता है, wheezing sound आता है तो उसके लिए काफी effective और homopathic medicine है यदि यहाँ वीडियो आप देख रहे हैं तो यहाँ वीडियो आपके लिए काफी informative है यदि आपके परिवार में किसी को भी यहाँ problems है, तो यहाँ वीडियो उन तक चरूर शेयर करिएगा ताकि बहाँ medicine का चरूर यूज करेंगे, अपनी problems को ठीक कर सके दोस्तो, medicine को जानने से पहले, सबसे पहले हम symptoms को समझ लेते हैं कि किस तरह के symptoms हमें patientों में देखने को मिलते हैं, तो हमें इस medicine का use करना चाहिए जिन patientों को बहुत ज़्यदा छीके आती है, dust से उनको allergy है, पूलन से उनको allergy है market में वहाँ जाते हैं और उनको allergy की problem हो जाती है, छीके उनको बार बार आने लगती है जुखाम उनको हो जाता है, आखों से आशू आने लगते हैं, आखों में जलन होने लगती है तो उन patientों के लिए यह medicine काफी effective है, जिन patientों को सांस लेने में दिक्कत होती है छाती में respiratory symptom पे उनका बलगम जम जाता है, सूखी खासी चलती है, काफी खासी चलती है कफ को proper तरीका से बाहर निकालना चाते हैं, पर कफ जो होता है, उनका proper तरीका से बाहर नहीं निकल पाता तो उनके लिए काफी informative medicine है आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे patients हैं, जिने कफ की problem होती है और हमीशा headache का, सिर का, उनका दर्द हमीशा बना रहता है और नाख से उनके पानी बहने रगता है आँखों से आशु आने लगते हैं, headache की उन्हें problem हो जाती है तो उनके लिए यहाँ medicine काफी informative है जो allopathic medicine काफी लंबे समय से use कर रहे हैं जिन patient को chronic cough की problem हो गई है chronic allergy की उन्हें problem हमेशा बनी रहती है homopathic medicine भी उन्हें तमाम यूज कर ली है उन्हें results नहीं मिल रहा है तो जो medicine में आपको बताने जा रहा हूँ उस medicine का dose, medicine का repetition काफी मायने रगता है यदि आप सही मातरा में सही medicine का use करते हैं सही symptoms को आप लेके चलते हैं सही symptoms को match करते हैं तो आपकी जो problems है भाब पूरी तरह से ठीक हो जाती है कुछ patients हमने देखा है जिन्हें chronic problem की chronic नजला की problem होती है कफ गले में जम जाता है और जिन्हें post nasal drip की problem होती है गले से कफ नीचे की और नाग से पीछी की और टपकने लगता है और yellow is कफ होता है तो उसमें यहाँ medicine काफी effective है काफी patientों में यहाँ medicine use की गई है काफी अच्छे इसकी results हमें देखने को मिले है कुछ patientों में हमने देखा है कि उन्हें सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है सफोकेशन उन्हें होने लगता है कि बलगम निकालने में patients को बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है छीके आती है जुखाम हो जाता है आखों से आसू आने लगते है नाक से पानी बहने लगता है जब भी सुभा सोके उड़ते हैं तो यहाँ problems उन्हें ज़्यादा होने लगती है कुछ patientों में हमने देखा है कि बहाँ जब भी market में घूमने जाते है dust से allergy जैसी उन्हें होने लगती है तो उन्हें यहाँ public place में इस समश्याओं का उन्हें शामना करना पड़ता है यहाँ जो problems है काफी लंबे समय से patients suffer करते रहता है काफी treatment करवाता है काफी medicine है use करता है तो उन्हें relief विल्कुल भी देखने को नहीं मिलता है जब भी हम alopathic की तरफ जाते हैं तो alopathic में anti allergic medicine हमें दे दी जाती है जब तक हम medicine लेते हैं तो हमें relief रहता है और जैसे ही medicine हम बंद कर देते हैं तो यहाँ problems और यहाँ जो दिक्कते होती है फिर से हमें start हो जाती है काफी घरेलू उपयोगी हम कर चुके होते हैं तो हमें relief नहीं होता है जो medicine मैं आपको बताने जा रहा हूँ यह homopathic medicine है कई लोगों को बहुत ज़दा confusion होता है किस डॉक्टर साब आपने जो medicine बताई है हमें मिलती नहीं है यहाँ जो medicine है homopathic medicine है यह आप online भी purchase कर सकते हैं इस medicine को मैं आप पिच्चा लगा देता हूँ आप इसे देख लिजे जिस medicine का नाम है दोस्तो Justicia adadota Justicia adadota Spacially respiratory detect symptom पे बहुती अच्छा काम करती है जिन पैसेंटों को सूखी खासी चलती है कफ जम जाता है कफ निकालने में दिक्कत होती है Suffocation की उनको problems होती है तो उसमें इस medicine का यूज किया जाता है कुछ पैसेंटों को सूखी खासी चलती है जुखाम हो जाता है नाक से पानी बैता है, आखों से आसु आते हैं, आखों में जलन होने लगती है, सिर्धर्द होता है, तो उसमें जस्तिसिया अदो टोटा medicine का use किया जाता है. जस्तिसिया अदो टोटा 30 potency में यूज की जाती है, चार भून सुभा और चार भून शाम को 30 potency में इस medicine का acute condition में यूज किया जाता है, जिन पैसेंटों को acute condition है, शुरुवात में ही या problems उन्हें starting होई है, तो 30 potency में इस medicine का use किया जाता है, जिन पैसेंटों को chronic यानि की काफ चार भून सीधे डारेट टंग डोज आपको लेना है, रेगुलर 25 डेज तक इस medicine का use करना है, 25 डेज के बाद इस medicine को stop कर देना है, यदि आपका जो बल्गम है छाती में जमा हुआ है, बल्गम प्रॉपर तरीका से नहीं निकल पा रहा है, तो बल्गम प्रॉपर तरीका से यहां रोकती है, इतनी effective medicine है, सांती साथ another medicine, एक single medicine और साथ में आपको यूज करनी होगी, ताकि आपकी जो यहां प्रॉपलम से पूरी तरह से ठीक हो सके, जिस medicine का नाम है दोस्तों, एंटिम टार्ट, मैं यहां पिक्चा लगा देता हूँ, आप इसे अच्छी तरह से 30 potency में यूज करना है, तो 40 दिन तक इस medicine का सेवन किया जाता है, पर कुछ परेज हमें अवर्श्य करने चाहिए, जो वीडियो के last time में मैं आपको बताने जा रहा हूँ, तो 30 potency में आप 40 दिन तक सेवन कर सकते हैं, इस medicine का यूज क्रोनिक कंडिशन को ठीक करना चाहते हैं तो 20 potency में किया जाता है, 20 potency में 4 भून सीधे direct tongue dose लिया जाता है, और आने वाले 15 दिन में एक बार फिर repeat किया जाता है, और आने वाले 15 दिन बार फिर इस medicine का repetition किया जाता है, तीन dose दिये जाते हैं, खाली पेट दिये जाते हैं, टेसेंट की जो कफ की problem है, बहाँ पूरी त तरह से ठीक हो जाती है, medicine यूज करते समय कुछ परेश करने चाहिए, जैसे कि आपको खटाई, ठंडी चीज, खटी चीजेवा शेवन नहीं करना चाहिए, कच्चा प्याच, कच्चा लैशू नहीं घाना चाहिए, यदि सबजी में डल रहा है, तो आप शेवन कर सकते हैं, इस बात का विस्यद्यान रखना है, इस तरह से हम medicine कर शेवन करते हैं, तो जो हमारी allergy, cold, flu, जो को problem है, हमारी बलगम की जो problem से, allergy की जो problem से, बहाँ पूरी तरह से ठीक हो जाती है, इस बात का आपको विस्यद्यान रखना है, यदि आप chronic condition से काफी लंबे समेशे परेशान ह यदि आप online concert ऐसी लेना चाहते हैं, तो discussion boss के नीचे पूरी जान करें दी गई है, इसकि मैं WhatsApp नमबर देते हूँ, आप हमसे भी online concert कर सकते हैं, आसा करता हूँ दोस्तों, यहाँ वीडियो आपको अच्छा लगा है, वीडियो अच्छा लगा है ते वीडियो को लाइक करें, रेट कलर की पटन दवाका चैनल को सस्क्राइब करके वैल अगान की घंटी को जुरूर प्रेस करें, ताकि सभी लेटिस मैडियो में बसेत रहीं, फिल वे लिंगे नेक्छ वीडियो में, तब तक के लिए जै हैं, जै भारत बंदे मात्रम!